हेई वेल्कम बैक टो आर चैनेल दोस्तो अचकी इस पीरियो मां बात काने वाले है हाउ तू सेट आप नोटिफिकेशन लाइट अपके फोन में तीन तरह की नोटिफिकेशन लाइट दिया गया है जिने आप अपने पसंद की सबसे इस्तिमल कर सकते है नमर वान एज लाइट सबसे पहले फोन सेटिंग्स ओपन करें सेटिंग्स ओपन करने के बाद यहां साज बार पर फाइन करना है एज लाइटिंग अब इस इंस्ट्रक्शन पर क्लिक करते ही चिदह नोटिफिकेशन लाइट सेटिंग्स पर चले याएंगे नेक्स्ट एज लाइटिंग स्टाइ बाई डिपॉल्ट आटो कालर सेट रहते हैं अब इसे चेंज करके अपना पसनीदा कोई भी कालर रख सकते हैं सब कुछ सेट करने के बाद डान करें इसके बाद इससे क्या होगा स्कीन लाइट और या ओन इस तरह कालर फुल आइट एपक नोटिपिकरशन आते ही दिख जाएगा दोस्तो फोन के पीछों चेंट लैट दिया गया है उसको भी नोटिपिकरशन लैट की तरह उस कर सकते हैं इस फीचरS को एक्टिवेट करने के लिए फोन सेटिंस के अंदर फइंड़ करें धान करें तरह कालर चैमेरा फ्लस प्लास लाइट ब्लिंक करके आपको अलट करेगा नमबा थ्री कालारफूल नोटिपिकेशन लाइट दोस्तों पहला दो फीचर्स ऑफिसेली समसंग के तरफ से मिल जाएगा लेकिन फॉन क्यामेर के असपास जो एडीडी कालारफूल लाइट ब्लिंक कर रहा है इससे एक्ट दबाईए एप सेटप करने से पहले कुछ कुछ पर्मिशन एलाव करना होगा सिलेक्ट एप्स जिस एप्लिकेशन का नोटिपिकेशन लाइट आपको देखना है उसका पर्मिशन टान ओन कर दीजिए हमने मेसेंजर, इंस्टाग्राम, मैसेज, फोन एन होर्सप का Change Settings इसपे टैप करके Stop Battery Optimizing Allow करना है फिर Change Settings पे क्लिक करके EOD Notify टाना ओन कर दीजिए Always On Display इस Always On Display सेटिंग्स को So Always Set करना है Next draw on skin इसपे क्लिक करके Install App में जाईए इसके बाद EOD Notify को टाना ओन कर दीजिए दोस्तों सभी permission allow करने के बाद done करें इसकी home page पर कुछ ऐसा interface देखने को मिलेगा आप notification light को आप customize करेंगे First notification tap open कीजिए EOD notify आपको notification भेजेगा इसे allow करे Apps यहाँ से किसी application का notification light on या off कर सकते हैं इसके बाद battery में यह के full charge, phone charging light और low battery light set कर सकते हैं लेकिन इसके लिए मैं मसीब खार इजना पाड़ेगा जो मैं आपको recommend नहीं करूँगा Phone unlocked जब phone unlock रहेगा बैटरी सेब करने के लिए notification light off राख सकते हैं Second notification light tap open कीजिए Style notification light आपको camera के असपर साहिए या full screen में चाहिए मैं आपको size करूँगा camera as set राखिये इसमें battery भी save होगा Effect यहां कहीं सारे effect देखने को मिलेगा लेकिन इन में से के बल तीन effect free में यूज़ कर सकते हैं Diamond sun अलग-अलग device में इसका value change होता है यहां camera save की इसब से notification light adjust करना पड़ेगा इसका थीगिनेस थोरा बड़ा ही है Research value change करके इसका save छोटा या बड़ा कर सकते हैं इसके बाद X position 0 and Y position minus 40 set कीजिए Y value change करके इसका position उपर निच कर सकते हैं Ring light camera के असपर set हो गया है Display time एक notification आने के बाद notification light कितिने समय तक जालेगा यह maximum 5 minute तक free में राख सकते हैं इसके बाद fourth color tap open कीजिए यहां से notification color change कर सकते हैं default color पर tap करके अपना favorite color choose कीजिए दोस्तो इसकी prime features में और भी कहीं से recastimation किया है जैसे कि अलग-अलग application के लिए different type of color set करना etc फिला notification light set आब हो चुका है दोस्तो नेक्स टाइम से जब भी अमारे phone की skin off रहेगा और कोई notification आएगा तो इस तरह एक colorful light कैमेरे के आसपस दिखाई देगा skin unlock करके notification remove करते ही यह light off हो जाएगा दोस्तो आप चाहे तो इन तीनो notification light features एक साथ इस्तमाल कर सकते है आप मुझे comment करके बाते ही है इन तीनों में से आपको कांसा video सबसे अच्छा लगा तो दोस्तो उमीद करते हूँ कि ए वीडियो आपके लिए बहुत helpful था जैस वीडियो को like करके दोस्तों के साथ share करना ना भूट झाल